नमस्कार डोस्तों स्वागर है अब सभी का थिकराच यूट्यूब चैनल पर तो दोस्तों आज की इस वीडियो पर मैं आपको यह बताने वाला हूँ कि इंस्टेग्राम का स्टोरी अगर आपकी भी ओपेंड नहीं हो रहा है तो क्या करना है कैसे सॉल्फ करना है यह करें पाया हुआ अगर वाई-फाय काम करना चाहिए अगर देटा काम की दो भी ओकरनाा चाहिए ठीक में लेकिन आप देख सकते है किसी स्टोरी पर वह बिलेंग हो जाती है मैं मेहा कुटका स्टोरी नहीं टो ऑ रहे है तो ऐसा क्यों की होग्यों का सब्षक्राइब प्र i तो दोस्तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा किसी भी प्रॉब्लेम के रिगार्डिंग पर आप हमें ट्वीटर पर फॉलो करके मेसेज कर सकते हैं चलिए दोस्तो आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं यहाँ पर मैं इसको रिफ्रेश कर देता रिफ्रेश करने के बाद दोस्तो एक बार चेक करते हैं ठीक है तो आभी भी दोस्तो यहाँ पर सेमी प्रॉब्लम है आप देख सकते हैं जब मैं ओपेन कर रहा हूँ इस तो वो सारे ब्लेंग हो जा रहा है तो मेरा खुटका ओपेन करते हैं तो वहाँ पर दुबारा से से प्रोब्लेम। तो फिलाल यहाँ पर मैरा स्ट्वरी ओपन नहीं होरा है। तो अभी क्या करना है इसका अपडेट चेक करूंगा। यहाँ पर इंस्टेग्राम टाइप करके अगर अपडेट नहीं किया हुआ है तो मेक शूर आप इसको भी अपडेट करें। आपडेट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर लगबग प्राप्रोलेम्स हो जाना चाहिए तो एक बार अपडेट करके देखते हैं । 50% done and then दोबारा से वेट करते दोस्तों यहाँ पर update करने के बाद हम चेक करने वाला है ठीक है कि problem solve होगा या नहीं होगा सिर्फ और सिर्फ update से उसके बाद भी दोस्तों किसी का हो जाएगा किसी का नहीं होगा solve ठीक है तो और भी मैं आपको solution बताने वाला हूं तो वीडियो के साथ बने रहेगा अन तक तो यहाँ पर फिलाल installing हो रहा है थोरा सा wait करेंगे एंड जब install done हो जाएगा उसके बारा हम जाएंगे instagram पर डुबारा से उसके बाद में हम चेक करेंगे तो यहाँ हो चुका है, तो इंस्टर्ग्राइम पर जाएंगे, इंस्टर्ग्राइम रिष्टार्ड हो चुका है, फिलाल, जुरा सा वेट करते हैं, अभी यहाँ पर आपन करके देखते हैं, तो यहाँ पर सब कुछ अछ़ए से काम कर रहा है, ठीके? तो अपडेट इसका solution है यहाँ पे तो अगर आपको problem आ जाते है Instagram story open नहीं हो रहा है अपडेट कर लिजए आपको solve हो जागा problem By any chance अगर solve नहीं हो रहा है problem टेक बड़ डेटा connection को भी आप reset कीजिगा उसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है system पर जाना है and then reset option reset wifi mobile and bluetooth reset setting and then यहाँ पे आपको यहाँ पे क्या करना है pattern enter करना है और उसके बाद reset करना है उससे पहले सीम भी select कर लिजएगा ठीके तो network reset कीजिए सारे साथ दोस्तों यहाँ पर आप क्या कर सकते है अगर solve नहीं हो रहा है problem अपन नोडिफिक्शन पर जाए इंस्तेग्राइम को open कीजिए for stop करके देखिए solve हो जाएगा अगर नहीं हो रहा है storage and cache पर जाए clear storage ok कर दीजिएगा उसके बाद permissions पर जाके allow कीजिए permissions को ended mobile को restart करके रिचेक करके देखिए solve हो जाएगा problem तो इतना solution काफी है इस problem को solve करने के लिए तो यहाँ पर मैंने आपको पुरा जो like solution ने वो करके बता दिया है तो आपका problem भी कुछ इस तरह के से solve हो जाएगा उमिद करते हैं दोस्तों आपको ये वीडियो बसने होगा thanks for watching